तो बढ़िया। फिफ्टी परसेंट के लगभग पलायन हुआ है यहाँ पे ना। ऐसी ना घर के बीच में आग जलाया करते थे। दादाजी और ने काफ़ी सारी चीज़ें बना दी आज के दिन पे।
दुना खा खाओ में भी।
हाँ तो दादाजी भी दरअसल काफ़ी लेट आए लगभग सात बजे के या चपरा है।
हम तो, तो खुशी की तो ये गाँव में आए गए।
अच्छा घने जंगलों से अब खरकियों में पहुँच चुके हैं तो दादा की माँ हो गई दरअसल है। एक बार चाय पीते हैं चाय पीने के बाद में सो दोस्तों आज शाम के टाइम पर पहुँचे हैं चौरी खाल में और चौरी खाल में पहुँचने के बाद में थोड़ा सा आगे मार्केट पड़ती है। लेकिन ये वाली वीडियो चौरी खाल की नहीं होने वाली ये वाली होने वाली है ग्वारी गांव की जो कि पौड़ी गढ़वाल डिस्ट्रिक्ट में आता है थलीसैंण ब्लॉक में। तो दरअसल अभी हमें क्या करना है यहाँ से चार किलोमीटर पैदल जाना है। यहाँ इन कई घने जंगलों में नीचे जाना है बिल्कुल नीचे जाना पहाड़ियों पे। बिल्कुल आप ये लगा लो कि आज के दिन पर अपनी ऐसी लाइफ होने वाली है ऐसे गांव में जाने वाला हूँ जहाँ पर कि सुविधाओं का अभाव है यानी कि सुविधाएं है ही नहीं ना मात्र के बराबर है। बस बिजली के पोल होंगे ज़्यादा से ज़्यादा और साथ में पानी के कनेक्शन। यहाँ से शायद पैदल को रास्ता जाता है। यहाँ पर दरअसल एक दादाजी हैं जिनकी दुकान है चाय की दुकान है छोटी सी दुकान है। तो उन्होंने ही अपने घर पे इनवाइट किया। मैं यहाँ पर दरअसल काफ़ी टाइम हो गया था चार बजे पहुँचा हूँ यहाँ पे। अभी साढ़े चार बज रहे हैं तो उन्होंने बोला कि आज आ, मेरे गांव में चलो मेरे घर पे चलो। तो मैंने कहा चलते हैं भाई क्योंकि जो जगह मैं अभी आपको दिखाने वाला हूँ ना जिस गांव में लेकर जाने वाला हूँ सच में आपका दिल पसीज जाएगा वहाँ पर। गांव में बहुत कम लोग रहते हैं और साथ में यहाँ से जंगलों से होते हुए जाना है खड़ी चढ़ाई है बोला गांव से जब ऊपर को आते हैं। और अभी तो हमें ढलान में उतरना है लेकिन भाई जो भी है पहली बार इस जगह पर जाने वाला हूँ पहली बार देखने वाला हूँ इस जगह को एक्सपीरियंस करने वाला हूँ साथ में आप लोगों को भी दिखाएंगे कि कैसी जगह पर जा रहे हैं। तो आज के दिन पर जाने वाले हैं दादाजी के घर पे। दादाजी यहाँ पर बैठे हैं और साथ में अभी चाय बन रही है यहाँ पे ना एक बार और। तो चाय पी के फिर निकलते हैं यहाँ से। तो आज कौन सा ग्वारी गांव है ना सही बोला ना मैंने? क्या? खरक्यों गांव और ग्वाड़ी उसी साइड में? अच्छा बगल पे है मतलब ग्वारी और खरक्यों दोनों आमने सामने। तो आज गांव को दिखाने वाले हैं। वैसे भी एक बार चाय पीते हैं चाय पीने के बाद में निकलते हैं। बाइक भी मैंने यहाँ पर लगा दिया और साथ में दादा अपने आप ही इस बैग को रख लेंगे बोला। बाकी जो भी है गांव के एक बार कंडीशन दिखाएंगे आपको कि कैसी हो रखी है गांव की कंडीशन क्या क्या परेशानियां हैं। और मैं भी पहली बार जा रहा हूँ ना तो मेरे लिए तो एक नई जगह है। तो चलो देखने में मज़ा आएगा और बाकी वहाँ की कंडीशन तो शेयर करूँगा ही आप लोगों के साथ में। तो शाम के एक और चाय पीने के बाद में अभी निकलने की तैयारी हो गई है। तो साथ में भैजी के साथ में निकलूँगा दरअसल मैं। तो भैजी जो दादा भी मैंने दिखाए थे उन्हीं के बेटे हैं तो उन्हीं के घर पे जाने वाले हैं। तो लगभग कितना किलोमीटर है भैजी यहाँ से?
होगा चार पाँच।
चार पाँच किलोमीटर ना? तो चार पाँच किलोमीटर पैदल जाना है और कल फिर चार पाँच किलोमीटर वापस भी आना ऊपर। तो आज देखते हैं आज। हाँ हाँ। ठीक है ठीक है। ठीक है समझ गया हाँ। तो ये वाला जो रास्ता जा रहा है ना तो भैजी दरअसल शायद फॉरेस्ट डिपार्टमेंट में काम करते हैं ना। तो वही वाला रास्ता है जिस पर पिछली बारी बर्फ़ पड़ी थी ना मैं आपको यहाँ ऊपर दिखाने गया था। तो वही एग्जैक्टली वही जगह है। तो जो भी है मज़ेदार होगा। और देखते हैं कितने टाइम में पहुँचते हैं। दादा कह रहे हैं कि वो छः बजे चलेंगे और सात बजे नीचे घर पे पहुँच जाएंगे।
भाई स्ट्रगल तो है यहाँ पे। चौरीखाल में थोड़ा सा फॉरेस्ट ऑफिस बने हैं यहाँ पे, कुछ लोग भी रहते हैं और यहाँ पर ऐसे रहने की सुविधा शायद बहुत मुश्किल होता है करना, लेकिन हो जाता है इंतज़ाम। अगर थोड़ा सा एफर्ट्स करोगे तो आपको यहाँ पर रहने का भी मिल जाएगा। बाकी चढ़ाई हो गई यहाँ से शुरू और धीरे धीरे अपना सांस भी फूलना शुरू हो गया। <laughs> यहाँ से थोड़ा बहुत सीधा नीचे ना थलीसैन मार्केट दिखाई दे रही है, यानी कि ये वाली थलीसैन हो गया, साथ में ऊपर में कैन्यूर गांव हो गया। तो काफ़ी अच्छा लोकेशन है। किस साइड में जाना है, ऊपर है नीचे? नीचे। तो अब यहाँ से अब सीधा नीचे उतरना पड़ेगा पूरा है, तो सीधा नीचे उतरेंगे। अब घने जंगलों से अब खरकियों में पहुंच चुके हैं। तो यहाँ पर कुछ गौशाला है, वैसे रहती है यहाँ पे गाय भैंसे
हाँ रहते थे पर लेकिन लेके गाँव में।
लेकर चले गए हैं, मतलब सीजनल आती होंगी ना जब मतलब गर्मियों का टाइम है, ऐसे टाइम पे। तो छानियाँ बनी हैं, कुछ खेत भी हैं, खेत भी इस साइड में जैसे कुछ खेत कर रखे और बाकी जो हम आए ना बिल्कुल ऊपर चोटी से आए। स्ट्रगल तो पूरा है यहाँ पे। आप ये लगाओ कि अगर किसी नॉर्मल बंदा आएगा ना, मतलब बाहर का बंदा आएगा, उसको नीचे उतरने में कम से कम तीन साढ़े तीन घंटे लगेंगे और चार एक घंटे ऊपर चढ़ने में लगेंगे, क्योंकि चार पाँच किलोमीटर है भाई।
हाँ हाँ इतना हो चार पाँच।
तो इतना होगा ना। थोड़ी देर में खरक्यू गांव में पहुंचने वाले हैं और यहीं पर एक ग्वारी गांव भी है जहां तक कि रोड आ रखी है, राइट।
जी हाँ।
बाकी अभी चलते हैं, थोड़ा गांव दिखाते हैं आपको और भैजी के साथ में देखते हैं। आप जैसे काम धाम वहाँ से ड्यूटी से आने के बाद में थोड़ा बहुत घर का काम धाम करते हैं ना। खेती अच्छी होती होगी हाँ?
खेती तो होती है बाजी लेकिन कभी सुअर कभी बंदर कभी लंगूर कभी चूहा कभी चिड़िया
हाँ। सब खत्म कर देती है।
सब नष्ट कर जाते हैं।
हाँ ये तो हर जगह ही हो गया लगभग।
हाँ हाँ बिल्कुल।
हम लोग आए हैं ऊपर बिल्कुल उस वाली पीक से आए नीचे बिल्कुल। मतलब कि असली अगर गांव की लाइफ जीनी है तो ऐसी जगह पर आना चाहिए। एक्चुअल में प्रॉब्लम्स भी हैं काफ़ी सारी, जैसे रोड ना होने की वजह से काफ़ी सारी सुविधाओं से वंचित हो जाते हैं। जैसे सपोज़ हाँ किसी की अगर हालत ख़राब हो गई, तबीयत ख़राब हो गई, तो फिर यहाँ से कंधों पे उठा के लेके जाते होंगे फिर।
हॉस्पिटल। बिल्कुल हाँ
तो ऐसे ही मैंने पजाना गांव में भी देखा था एक बार।
हाँ ऐसे डंडों में लगा हाँ।
हाँ डंडों में ना कुर्सी बांध दी या हाँ हाँ।
हाँ ये ऐसे लेकर के। हाँ हाँ।
तो ये बड़ी मुश्किल चीज़ है यहाँ पे। तो ये रहा गांव जो कि दिखना यहाँ से शुरू हो गया और यहाँ पर भी काफ़ी ना पलायन हो रखा है, लगभग फिफ्टी परसेंट पलायन हो रखा है।
अच्छी हाँ।
तो आज इसी गांव में रुकने वाले हैं, यानी कि बहजी के घर पे।
जी।
और बहजी ने काफ़ी सारी चीज़ें बताई मुझे यहाँ पे, जैसे कि इस रास्ते से आते हैं ना घने जंगलों से होते हुए आते हैं, तो जंगली जानवर जानवरों के साथ में इनकाउंटर यानी कि दिखना बहुत आम सी बात है।
हम्म। जी जी।
जैसे तेंदुआ हो गया, भालू हो गया, सुअर हो गया, ये सब चीज़ें ना यहाँ पर बहुत नॉर्मल चीज़ है, मतलब इनसे कोई घबराता नहीं है यहाँ पे।
हाँ। जी जी। दिखती रहती है लगभग लगभग।
हाँ कभी सुबह कभी शाम है।
हाँ, बराबर कभी कभी
और खेत देखो, खेत कितने अच्छी जगह पर बने।
ठीक देखो।
हाँ ये तो है, काटने तो नहीं आते।
नहीं नहीं नहीं।
अच्छा बस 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 बस।
ले ले।
बस।
ये जिमी है स्वीटी।
अच्छा जिमी या स्वीटी? अच्छा। तो कुत्ते भी हैं दरअसल, दो और कुत्ते थे बोला, दो बोला बाघ ने मार दिया ना, तो इस वजह से दो ही दिख रहे हैं। बाकी गांव भी देखो, गांव कितनी प्यारी जगह पे। गांव तो भाई आपका बहुत प्यारा है, मुझे ये वो था नहीं कि ऐसा दिखेगा,
हाँ जी भाई। अरे
मतलब बढ़िया तरीके से है गांव भाई। पहुंच गए गांव में और नीचे उतरते वक्त दिक्कत नहीं आई इतनी, लेकिन कल जब धूप में चढ़ेंगे ना ऊपर तब पता चलेगा कि एक्चुअल में कितनी मेहनत लगती है ऊपर चढ़ने में।
जी हाँ।
गांव का नाम भेजे एक बार फिर से बताना, क्या बताया था?
खर्कयूं।
खरक्यों गांव। तो थोड़ा नाम मुझे दरअसल याद नहीं हो रहा है, थोड़ा नया नाम है ना, इस वजह से।
कोई नहीं। जी जी हाँ। जी कोई नहीं। होता है, हमें तो फील होता है दूसरी जगह।
हाँ ये भी है।
बिल्कुल।
तो गौशाला में देखो कितनी प्यारी बना रखी है वहाँ पे। तो अभी के टाइम पर घर पे पहुँच गए हैं और घर भी भाई बहुत प्यारा है, गांव दरअसल बहुत प्यारा है। थोड़ा सा पानी पुनी पी लिया है, अच्छा लग रहा है। थोड़ा सा गांव घूमेंगे शाम के टाइम पे। और बाकी ताऊ जी तो बहुत लेट आएंगे मुझे लगता है ना, शाम को सात बजे के राउंड में पहुंचेंगे। लेकिन गांव देख के मज़ा ही आ गया, यानी कि गांव जिस तरीके से बसा हुआ है ना, खेती बाड़ी कर रखी है, दीवार बंदी कर रखी है, वहाँ तक पूरे खेत कर रखे हैं। सिर्फ जो ऊपर वाला एरिया था ना, उसी वाले एरिया में थोड़ा बहुत खेत अबंडेंट कर रखे हैं, बाकी बढ़िया मतलब अच्छा कर रखा है यहाँ। तो यहाँ पर दादी मिली हैं, दादी दरअसल हो गई, मतलब बूढ़ दादी लगा लो, दादा की माँ हो गई दरअसल है, जो मत थी ना दुकान में दादा, हाँ तो उनकी माँ है दरअसल।
हाँ। हाँ। हाँ हाँ।
तो लगभग दादा ने बताया था कि दादी की जो बूढ़ दादी की एज है ना, वो लगभग कोई पचानवे अट्ठानवे साल की है दरअसल। और अभी भी देखो टकाटक <laughs> है दादी।
हाँ।
के के खा आप खूब ताकतवर लगना चाह।
कुछ नहीं खा बाबा, कुछ नहीं खा।
अच्छा बढ़िया बढ़िया।
दुना खा दुन खाओ मिल भी।
हाँ मतलब पुराना खानो है, झुंगरू बाड़ी छचंडू।
हाँ। हाँ। हाँ बस हाँ।
बढ़िया, अच्छा है मतलब बढ़िया है। बाकी भैजी और भी थोड़ा सा अब देखते हैं क्या काम धाम करते हैं यहाँ पे, और थोड़ी देर में आपको गांव घुमाना शुरू करेंगे फिर। तो जैसे ही घर पे पहुँचे हैं, सबसे पहले भैजी ने कपड़े चेंज करने के बाद में, यानी कि जो कल खेतों में काम किया जाएगा, हल लगाया जाएगा, तो हल पर लगते हैं कुछ चूल्हा, यानी कि चूल्हा बनाने की तैयारी चल रही है, क्योंकि कल पूरे दिन भर फिर इतना टाइम नहीं मिलेगा ना कि फिर से दोबारा बना पाएँ सुबह सुबह उठ के। तो कल की तैयारी अभी से ही होना शुरू हो गई है। और साथ में अभी जहाँ पर दादी बैठी है ना, वहाँ पर लेके चलूँगा। वो बिल्कुल मतलब जैसे पुराना कल्चर होता है कि बीच में आग जलाना, एक बार जो हमारा पुराना वाला घर था उसमें भी मैंने ऐसे ही देखा था कि बीच में आग जला के रखते थे पुराने लोग ना। तो दादी की एज जो मैंने बताई थी अट्ठानवे साल की है लगभग। बाकी यहाँ पर चूल्हा बनाया जा रहा है, चूल्हा या चपरा है, चपरा या फिर चूल्हा।
चपरा है।
और साथ में दादी भी आ गई हैं चाय लेके, तो बढ़िया।
तो चाय पीते हैं और साथ में थोड़ा बहुत दादी से भी मिलाएँगे। दादी वहाँ पे बैठी है ना तो दादी से मिलाना ज़रूरी है। चाय लेके पहुँचे हैं घर के अंदर, यानी कि जहाँ पर दादी आराम से आग सेक रही हैं तो दादी से भी मिलाते हैं। और मतलब दादी, ये ना पहले पुराने टाइम पर ना इसने याद दिला दी पुरानी, कि जैसे मतलब मैंने अपने दादाजी को भी देखा है कि मेरे दादा भी ऐसे ही ना घर के बीच में आग जलाया करते थे।
हाँ। हाँ।
तो ये बहुत मज़ेदार चीज़ है। थोड़ा बहुत धुआँ हो रखा है, लेकिन ये धुएँ की फ़िक्र नहीं है, चलेगा। और इसमें एक चीज़ और बताता हूँ मैं कि दादी हैं अट्ठानबे साल की और देखो धुआँ कितना है, ठीक है। लोग बोलते हैं धुएँ से आँखें ख़राब होती है, लेकिन अगर खान पान सही हो तो कभी आँखें दादी ख़राब नहीं हो सकती, नहीं है। तो दादी ने बोला कभी अपनी आँखें नहीं बनवाई, कुछ नहीं बनवाई अट्ठानबे साल में, और अभी भी देखती हैं, अच्छे तरीके से देखती हैं। तो थोड़ा बूढ़ दादी से बात करने के बाद में अभी गांव की तरफ में घूमने निकले और दादी से बात करके काफ़ी अच्छा लगा। उन्होंने काफ़ी पुरानी पुरानी बातें बताई अपनी। बाकी अभी ऐसा करते हैं, शाम का टाइम है, थोड़ा सा गांव घूमते हैं और गांव दिखाते हैं आपको। तो अभी के टाइम पर एक और
हाँ, यहाँ से अगर जो ये रोड
चोर खा बेटी
ताई जी के घर पे आए।
ना ये टच अगर आपके ऊपर दमदेवल हो जाए ना
हे बा चोर खा बेटा तो शरीफ से बढ़िया।
हाँ हाँ
यहाँ ट्रैफिक मतलब ये जैसे दीवा है यहाँ
कोई बीमार होंदा इन होंदा इन होंदा
हाँ हाँ
पर्यटक स्थल एक दिन बहुत बढ़िया अच्छा मतलब नहीं उसके लिए हो जाएगा ये
कान चाहे हॉस्पिटल नहीं चाहे रोड नहीं चाहे स्कूल नहीं चाहे जंगल थी जंगल जानवर मिलती
हाँ,
मतलब
हम लोग खेती करना।
यहाँ से दीवा नज़दीक है।
ये है ना दीवा।
अच्छा, वो वाली PAHADI है दीवा, जहाँ पर वो हल्का धुआं सा लगा है, मतलब वो बादल लगे हैं बस।
हाँ ये ब, हाँ। बस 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 वो है।
तो वो वाली दीवा वाली PAHADI मतलब नज़दीक हो जाएगा अगर यहाँ से रोड निकल गई ना, तो ये अच्छा हो जाएगा।
हाँ हाँ। लिहाज से ना यहाँ बहुत बढ़िया है मतलब जैसे टूरिस्ट आजकल जैसे गर्मियों में बहुत अच्छा है यहाँ ना तो ज़्यादा गर्म ना ज़्यादा ठंड।
हाँ हाँ हाँ, मतलब हाँ हाँ, ये तो है। हाँ, बर्फ़ भी पड़ती होगी यहाँ पे, बर्फ़ अच्छी खासी है।
हाँ हाँ बर्फ़ पड़ती है।
बाकी थोड़ा बहुत आपको गांव घुमाएंगे और साथ में ताई पता नहीं क्या सोच रही हैं कि <laughs>
भाभी बोल
अरे बेटा के सोचण मिले।
है?
भाभी बोल
हाँ हाँ हाँ।
हम तो तो खुशी की तो ये गांव में है गए।
अच्छा
हाँ हाँ ये गांव में ही नई आदि में गए।
नहीं नहीं ऐसी ऐसे ही तो बाहर
अच्छा,
नहीं
जाती है ना।
नहीं तो नहीं तो कम ही आते हैं, बहुत रेयर केस।
तो हम तो बहुत खुशी हाँ इन आदि कम नहीं है।
अच्छा तो
हाँ तो हम तो आज ही खुश हुई कि तू है गया
अरे कत दिन बोलना चा पापा नहीं
हाँ हाँ हाँ
है ना?
खर्च लेने को
हाँ
और हमारे गांव वीडियो ले जाए
लाइट।
इससे आगे ना ये चोटी है ना
सही तो बढ़िया बात।
हाँ, बढ़िया, अच्छा लगा आप लोगों से मिलके मतलब।
इससे आगे ये गदेरा है यहाँ से अगर आगे निकलोगे ना आप तो यहाँ इतना बढ़िया वो है जंगल मतलब उसके लिए ना बहुत बढ़िया टूरिस्ट के लिए।
हाँ हाँ हाँ, टूरिस्ट के हिसाब से मतलब जैसे लोगों जैसे चौपता में जाते हैं लोग।
जैसे कभी आप खिरसू गए?
हाँ, खिरसू गया हूँ मैं।
खिरसू गए?
हाँ हाँ, वैसे ही यहाँ पे भी है।
बस सेम दैट ऐसी
बढ़िया।
रोड नहीं है यहाँ।
ये क्या है?
कद्दू
ये?
कद्दू कि ककड़ी?
हाँ। नहीं नहीं ये
ककड़ी नहीं कद्दू।
मैं इसी को देख के हैरान हुआ, मतलब कि ये ककड़ी इतना मोटा कहाँ से हो गया ये, मतलब।
सीताफल।
<laughs> तो ये कद्दू है बोला यहाँ पे, तो कद्दू मैं पहली बार ऐसे देख रहा हूँ।
सब्जी बनी बेटा ये सब्जी। हम्म, आज सब्जी बनी दे जब हरा रहनो
ये माल्टे
हाँ हाँ
तब सब।
देखो कितने हैं यहाँ। रोड नहीं है तो कौन ले जाएगा इन्हें?
हाँ मतलब भरपूर माल्टा संतरा सब्ज़ी सब्ज़ी सब कुछ होती है भाई भरपूर है।
अपने वीडियो बनाई कि गाँव में रोड है जाए हमका।
अच्छा ठीक थोड़ा बहुत गाँव में लोग रहते हैं मतलब जो मुझे आइडिया मिला भाई से कि फिफ्टी परसेंट के लगभग पलायन हुआ है यहाँ पे ना।
पलायन हो रखे हैं।
फिफ्टी परसेंट हो रखा है मतलब।
फिफ्टी से ज़्यादा।
फिफ्टी से ज़्यादा है।
हाँ अभी कितने तीन और तीन छः सात पाँच बारह।
तीन तीन छह में सबकी गणना जो सारी स्टोरी बता
तेरह पर तेरह परिवार तेरह तेरह परिवार चले गए। अच्छा।
तेरह परिवार चले गए यहाँ से। अभी करंटली कितने लोग रहते हैं?
छः।
छह परिवार रहते हैं हाँ? तो तेरह परिवार जा चुके हैं इस गाँव से और छह अभी करंटली रहते हैं।
हिस्से हो गए होंगे वहाँ।
हाँ वही होगा।
हाँ मतलब गाँव तो काफ़ी बड़ा हो गया होगा लेकिन
उनके हिस्से हो गए होंगे। उनके भी दो तीन भाई हैं जैसे तो अलग अलग हो गए हो।
हाँ ये तो है गाँव काफ़ी बड़ा हो गया होगा लेकिन बहुत कम रहते हैं अभी के टाइम पे। बाकी जो गाँव है ना गाँव दरअसल काफ़ी प्यारा बसा हुआ है काफ़ी बढ़िया तरीके से चक्की चुक्की सब कुछ है, अच्छा तो यहाँ पर नहीं रहते हैं?
सब कुछ है। थोड़ा इधर चलते हैं। यहाँ पे सारे दोनों परिवार देहरादून।
अच्छा चले गए हैं पलायन हो चुका है यहाँ से। घर काफ़ी अच्छे बना रखे हैं मतलब बड़े बड़े घर ना बढ़िया बढ़िया घर बना रखे हैं। और साथ में आगे के घर के आगे के खेत देखो भाई खेत कितने प्यारे हैं।
अब इधर आओ।
साथ में क्या बोलते पलकुंडा परसुंडा?
पलकुंडा।
पलकुंडा। पलखुंडा खुम्बा परसुंडा अलग अलग जगह पे अलग अलग नाम से बोला जाता है।
आप
काफ़ी बढ़िया प्यारा तरीके से। अरे नमस्ते। खूब आप? <laughs> हाँ पूरा कोड़ा अकेले रहने क्या? अच्छा तो ताई जी भी मतलब इतने बड़े घर में देखो अकेले ही रहती है यहाँ पे। खूब आप तो पूरा लकड़ी घर बने ना सजावट।
हमारे गाँव वीडियो बनाए कर लीजिए यहाँ।
हाँ हाँ।
ये वीडियो रिकॉर्ड सब
आता भी रोड भी हाँ।
रोड है। तो यहाँ पर जो सबसे बड़ी समस्या है ना रोड और नेटवर्क दो चीज़ों की है।
हाँ।
टावर बिल्कुल भी नहीं है।
टावर।
मतलब जब से आया हूँ तो फ़ोन ये लगाओ कि मतलब डेड ही है मतलब कि उसको नेटवर्क नेटवर्क वाला चक्कर नहीं है फ़ोन आने जाने वाला सीन नहीं है। और साथ में रोड तो भाई है ही नहीं।
जी हाँ।
क्योंकि जो जिस रास्ते से हम पैदल आए ना वो तो दिखाई दिया मैंने आपको। कल जाते वक्त दिखाऊँगा कि कितनी परेशानियाँ हैं यहाँ पे।
हमने वो पे डालने जो यूट्यूब पर।
गौशालाएँ देखो यहाँ की गौशालाएँ कैसी बनी है। मतलब कितनी प्यारी बना रखी हैं लकड़ी से ना। कई जगह पर ऐसे घर भी नहीं होते।
हाँ हाँ।
हैं? मतलब मैंने कई जगह पर गया हूँ ऐसे मतलब घर भी देखने को नहीं मिले मुझे ऐसे जैसे यहाँ पर गौशालाएँ बनी है।
देखो इस पे तीन परिवार रहते थे।
हाँ हाँ।
ये तीनों भाई दिल्ली।
अच्छा।
ये खाली मकान है।
अच्छा मतलब पलायन बहुत ज़्यादा है। तो यहाँ पर एक और घर में बढ़ रहे हैं आगे की तरफ़ तो यहाँ पर भी पलायन हो चुका है भाई।
ताले लगे।
सब ताले लगे हैं। अब देखो ऐसा है ना कि सुविधाओं की भी कमी है ना कि अगर सपोज़ कोई बीमार पड़ता है तो उसको यहाँ से हॉस्पिटल ले जाने के लिए कंधे पे ले जाना पड़ेगा कि मतलब डंडों पे कुर्सी बांधनी पड़ेगी उसको बिठाओ बांधना पड़ेगा तब दो आदमी उठाएँगे फिर दो आदमी चेंज करें ऐसे करके मतलब हॉस्पिटल पहुंचेंगे।
बिल्कुल। जी हाँ।
और सबसे नियरेस्ट हॉस्पिटल कौन सा है?
समझो।
थलीसैंण।
थलीसैंण मार्केट।
हाँ थलीसैंण में भी इतनी ज़्यादा सुविधाएँ नहीं होगी हल्की फुल्की होंगी वहाँ पे है ना?
हाँ हल्की फुल्की है नॉर्मल।
जो बुखार जुकाम इन चीज़ों की बस।
हाँ ऐसी चीज़ें हैं।
हाँ ये चीज़ें हैं।
बाकी कुछ जी हाँ।
बढ़िया, आगे बढ़े गाँव में।
हाँ नीचे वाली। बस लास्ट।
और ये क्या बना रखा है?
ये अभी लेटरिन बाथरूम बनता है लकड़ी का।
अच्छा लकड़ी से।
जी हाँ।
बताओ, लकड़ी से बन रहा है यहाँ पे पूरा का पूरा। अरे नमस्ते, खूब छा
नमस्ते भाई। वो होली लौड़ा।
और खूब छा आप? नमस्ते नमस्ते नमस्ते।
गंगो है?
नहीं नहीं, सब बढ़िया। हाँ तो बॉडी मुझे कोई और समझ रही है। <laughs> मैं एक बार फ्लैश बंद करो दा तब दिखे। अब देखो।
गंगू छ ना?
नहीं नहीं, मैं अंकित से अंकित। आ, मैं चो पावो तरफ़ बटन मतलब किरकू तरफ़ बटे।
हाँ कने भयो आज?
हाँ आज एक आपा गाँव में घूमना फिरने को।
कै कै दगड़े शुभ दगड़े तू भी जंगला।
हाँ उनकी दगड़। तो शाम के टाइम पर जहाँ पर आखिरी जा रखे थे ना, आखिरी बार जा रखे थे, तो वहाँ पर थोड़ा बहुत गपशप मारी दादाजी औरों के साथ में, और अभी के टाइम पर आ चुके हैं दादाजी के घर पे। तो दादाजी भी दरअसल काफ़ी लेट आए, लगभग सात बजे के लगभग पहुँचे ना आप?
सात बजे बंद चल
हाँ तो जो भी है, अंगीठी जला रखी है, साथ में खाना भी आ चुका है, तो अब खाना खाएंगे साथ में बैठ के। और काफ़ी सारी चीज़ें गपशप मार दी हैं, काफ़ी सारी बातें हो गई है। तब रात का खाना खाते हैं पहले और फिर उसके बाद में मिलते हैं आप लोगों से। दादाजी और ने काफ़ी सारी चीज़ें बना दी हैं आज के दिन पे।
नहीं नहीं कुछ नहीं।
<laughs> सब्जी, अचार, दाल, रोटी सब चीज़ें तैयार हो चुकी हैं, बढ़िया।
अच्छा।
और ये और भी अचार आ गया।
मिर्ची
तो अभी पहले खाना खाते हैं, उसके बाद में मिलते हैं फिर आप लोगों से। सो, खाना पीना हो चुका है नाइट के टाइम पर। अभी के टाइम पर एक चीज़ इंटरेस्टिंग लगी मुझे यहाँ पे कि खाना खाने के बाद में हाथ दरअसल बाहर नहीं धोते हैं, वो बर्तन में ही धोते हैं घर के अंदर में ना। और शायद मुझे लगता है जूठा पानी बाहर भी नहीं डालते होंगे, ऐसे को, कोई पॉइंट बना रखा होगा जहाँ पर डालते होंगे। तो यहाँ पर क्या है कि दीवा माता जो है ना यहाँ पे, उनकी केयर है दरअसल यहाँ पे, तो जूठे हाथ घर से बाहर नहीं धो सकते हैं, तो उसके नहीं तो परिणाम देखने को मिल सकते हैं गांव में अगर ऐसा चीज़ हो जाती है तो, राइट। तो इस चीज़ का अगर आप ऐसी जगह पर आते हैं तो वहाँ पर इन चीज़ों का हमेशा ध्यान रखें कि जूठे हाथों को ना सीधा डायरेक्ट बाहर नहीं धोते हैं। सो ये दादा का घर है जहाँ पर कि अभी बैठे हैं, साथ में अंगीठी सीख सेक रहे हैं यहाँ पे। थोड़ा देर और बैठते हैं दादा के साथ में, फिर आराम से सोएंगे। फिर अभी तो नींद ऊंद वैसे कुछ भी नहीं है। वैसे दीवा पहुँचने में कितना टाइम लगता है वैसे?
हो यहाँ से हमारे यहाँ से तो लगभग लगभग ढाई तीन पौने तीन घंटे लगते हैं।
अच्छा, और लगभग कितना किलोमीटर होगा?
हाँ।
छः सात?
नहीं ज़्यादा है ज़्यादा है।
ज़्यादा है।
छः से नहीं ज़्यादा होगा। एक तो चढ़ाई है पूरी।
आप ये बताओ, आप ऊपर से कितने बजे चले थे नीचे के लिए चौरी खाल से,
चढ़ी खाल से मैं चला था वहाँ से छः बजे के दस मिनट पे।
और यहाँ कितने बजे पहुँचे?
सात बजे को चौवन मतलब मैं आया छः बज के चौवन मिनट पे घर में।
यहाँ पे? मतलब कि आप ये लगाओ कि पचास मिनट भी पूरे नहीं लगे, मतलब छियालीस मिनट में आप नीचे पहुँच गए, है ना।
हाँ न लगभग मान के चलो जो भी है। हाँ हाँ हाँ।
और यहाँ से है लगभग पाँच किलोमीटर की दूरी। तो दादा आपकी उम्र कितनी है?
लगभग मेरी है इस वक्त सिक्सटी थ्री।
तिरसठ।
तिरसठ साल के, यानी कि सिक्सटी थ्री ईयर में दादा पाँच किलोमीटर पैं छियालीस मिनट में उतर गए भाई।
हम्म।
और जाने में कितना टाइम लगेगा?
एक घंटा लग जाएगा एक घंटा पाँच मिनट, एक घंटा सात मिनट।
एक घंटा। हाँ तो एक घंटे में मतलब चार, साढ़े चार, पाँच किलोमीटर चढ़ भी जाएँगे ऊपर। तो देख लो भाई, ये होती है तंदुरुस्ती, प्योर खाना। आप हाँ।
दो दफे बैठता हूँ मैं वहाँ पे। बीड़ी एक एक शाम एक दफे बीड़ी पी ऊपर में थोड़ा ऊपर और बीड़ी पी।
अच्छा। अच्छा। हाँ ये भी है, बढ़िया, मज़ेदार है। बाकी
लकड़ी साथ में, कुल्हाड़ी साथ में, थैला साथ में, दूध, रोटी हाँ रोज वो वहाँ भी रहता हूँ कभी कभी।
अच्छा। अच्छा रोज ऊपर नीचे हाँ?
मैं जैसे डिमांड हो, ये कोई ज़्यादा ग्राहक हो, शाम के टाइम नहीं आ पाया तो वहीं रह जाता हूँ।
हाँ ये भी है। हाँ हाँ हाँ। वहीं रुक जाते हैं फिर है। हाँ ये भी है। मतलब ये है ना कि यहाँ से गाँव से बिल्कुल ऊपर चौरीखाल में पहुँचना मार्केट में, आपके लिए ये वाला चौरीखाल ज़्यादा सुविधाजनक है या फिर ये नीचे जो रोड आ रही है वो वाली?
नहीं, यही सबसे बढ़िया है।
यही सबसे ज़्यादा सही है।
वो तो बहुत लॉन्ग पे जा रखे है।
हम्म।
वो तो जो रोड हमारी पहले ग्वारी में है ना, वो तो इसकी सर्वे होत रखी है थोड़ी थोड़ी इधर भी हमारे यहाँ के लिए।
हाँ हाँ हाँ। हाँ हाँ।
क्या सुना सुना नहीं, वो हो रही है मतलब है ना।
हाँ हाँ।
लेकिन वो तो कितने किलोमीटर पड़ जाएगी? पंद्रह और पंद्रह तीस और बाईस कितना होता है? तीस और बाईस,
तीस, चालीस, पचास, बावन किलोमीटर
बावन किलोमीटर, तिरपन किलोमीटर लगभग।
चौरीखाल पहुँचने के लिए।
चौरे खाल दो घंटे का रास्ता लगेगा।
मतलब ये लगाओ कि जितना थलीसैंण से मेरे गाँव की दूरी है उतना यहाँ से ऊपर चौरीखाल पहुँचने की होगी।
हाँ
अब पैदल आप एक घंटे में पहुँच रहे हैं चार किलोमीटर, मतलब बहुत दूर पड़ रहा है फिर भी ना,
हाँ। पूरा जंगल का रास्ता।
पूरा जंगल का रास्ता।
अब देख देखते तो आ रहे हैं अब नीचे।
हाँ हाँ ये तो देखा मैंने। बाकी दादा के साथ में कल जाएँगे हल लगाने के लिए सुबह सुबह, मज़ा आएगा।
<laughs> सुबह सुबह।
हाँ बाकी जो भी है गाँव तो अभी मैंने आपको थोड़ा बहुत दिखाया, अब बाकी जो आपको यहाँ का सारी चीज़ें देखने को मिलेगी वो कल सुबह देखने को मिलेगी। और बाकी देखते हैं कैसे बीतती है आज की रात। वैसे रात बीतने का क्या, जंगल में तो नहीं है, घर में है, तो उसमें कोई चक्कर नहीं है मतलब ऐसा, पर जो भी है मज़ेदार तो है।
ऐसा कुछ नहीं।
बाकी खाने पीने में मज़ा आया और साथ में दादा की स्माइल तो गजब की है ही।
क्या बात कर रही है? वही।
नहीं है दादाजी।
नहीं।
ये तो अभी ऐसे करते हैं कि इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं, बाकी मिलते हैं कल के सुबह यानी कि कल मॉर्निंग के साथ में। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।